कोलकाता बंदरगाह से म्यांमार के सितवे बंदरगाह के लिए मालवाहक जहाज को हरी झंडी दिखाई गई। इसकी जानकारी केंद्रीय बंदरगाह, नौवहन और जलमार्ग और आयुष मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने अपने ऊपरी असम के डिब्रूगढ़ में संवाददाता सम्मेलन में की। आपको बताते चले कि इस परियोजना का उद्देश्य उत्तर पूर्व क्षेत्र को कोलकाता बंदरगाह से सितवे बंदरगाह के माध्यम से म्यांमार में पलेटवा तक जलमार्ग और पलेटवा से जोरिन पुई तथा मिजोरम में सड़क मार्ग से वैकल्पिक संपर्क प्रदान करना है। आपको बता दें कि भारत में मिजोरम राज्य के साथ म्यांमार में सितवे बंदरगाह को जोड़ने वाली कलादान नदी पर मल्टी मॉडल ट्रांजिट ट्रांसपोर्ट सुविधा के निर्माण और संचालन के लिए भारत और म्यांमार के बीच एक रूपरेखा समझौते के तहत सितवे बंदरगाह विकसित किया गया है। मालूम हो कि जहाज M V I T T lion एक हजार मीट्रिक टन सीमेंट से भरे बीस हजार बैग लेकर नौ मई को सितवे बंदरगाह पहुंचेगा, जिसके स्वागत के लिए केंद्रीय बंदरगाह, नौवहन और जलमार्ग और आयुष मंत्री सर्बानंद सोनोवाल म्यांमार जाएंगे। केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने संवाददाताओं से कहा कि यह प्रयास भारत के पूर्वोत्तर राज्य के लिए मील का पत्थर साबित होगा।
कार्गो वेसल कलकत्ता पोर्ट से सिटवे पोर्ट के लिए रवाना हुई है। उसी कार्गो वेसल को रिसीव करने के लिए माननीय प्रधानमंत्री जी के निर्देश के मुताबिक मैं भी सिटवे जा रहा हूं, म्यांमार जा रहा हूं और निश्चित रूप से ये जब शुरू हो गए तो अगले दिनों के लिए बहुत बड़ा मौका हमारे नॉर्थ ईस्ट की आठ प्रदेश की जनता के लिए होंगे। किसान हो या हमारे जो भी बिजनेस में जुड़े हुए व्यक्ति हो, संस्था हो, सबके लिए एक्सपोर्ट इंपोर्ट में जो भी शामिल है उनके लिए एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म मिलेगा, बहुत बड़ा मौका मिलेगा। इसके लिए मैं नॉर्थ ईस्ट के एक व्यक्ति होने के नाते मैं परम आदरणीय प्रधानमंत्री जी को नॉर्थ ईस्ट की तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं, क्योंकि सिटवे पोर्ट खुल जाने का साथ साथ हमारे मिजोरम हो, त्रिपुरा हो, असम हो, मणिपुर हो, सभी मेघालय हो, सबके लिए ये बहुत बड़ा मौका होगा। मुझे लगता है कि आप नॉर्थ ईस्ट को जैसे परम आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने पिछले नौ साल के अंदर जो भी उन्होंने मदद की है, इसके वजह से आज नॉर्थ ईस्ट ने अपनी काबिलियत को दिखाने में सफलता प्राप्त की है और देश के अलग अलग प्रांतों का साथ नॉर्थ ईस्ट ने भी विकास के रास्ते पर तेज से चलने लगा है। देश के आदर्शवादी नेता, दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की नेतृत्व में आज हमारे देश की जो जलमार्ग में अधिक गतिविधियां बढ़ चुका है और उन्हीं के निर्देश के मुताबिक आज भारत हमारे पड़ोसी देश का साथ एग्जिम ट्रेड के सिलसिले में, इनलैंड वाटरवेज के सिलसिले में कनेक्टिविटी बढ़ाने में सफलता प्राप्त की है। और आप सबको मालूम है, एक्ट ईस्ट पॉलिसी के जरिए परम आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने लोग जो लक्ष्य तय की थी कि उत्तर पूर्व भारत को बढ़ावा देने का, प्रगति विकास के रास्ते पर तेज से ले जाने का, तो उसी लक्ष्य को प्राप्ति के लिए आज जो भी उन्होंने कदम उठाए हैं, इसके वजह से कल कोलकाता श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट अथॉरिटी से एक हमारे कार्गो वेसल सीमेंट लेकर म्यांमार की सिटवे पोर्ट के तक रवाना हो चुका है। ये सिर्फ नॉर्थ ईस्ट के लिए नहीं, सारे हमारे साउथ ईस्ट एशिया के लिए बहुत बड़ा कदम है, क्योंकि ये जो वाटरवेज कनेक्टिविटी के वजह से, सी रोड कनेक्टिविटी के वजह से अगले दिनों में हमारे इस इलाका में व्यापार बढ़ेगा और हमारे विशेष रूप से नॉर्थ ईस्ट की सारे प्रदेश को बहुत लाभ मिलेगा। कम पैसे में सामान एक प्रांत से दूसरे प्रांत तक ले जाने के लिए उनको सुविधा मिलेगा। तो मुझे लगता है कि एक्ट ईस्ट पॉलिसी को साकार करने में परम आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने सफलता प्राप्त की है।